नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। आज का जो वीडियो का विषय है बहुत ही सुंदर है। वैसे आप हमारे वीडियो के टाइटल में देख ही चुके हैं कि कौन सा जानकारी बताने वाला हूं। इस जानकारी के अंतर्गत रावण संहिता के बारे में एक ऐसा गुप्ता प्रयोग बताऊंगा जो प्रयोग आप लाखों रुपए खर्चा करेंगे फिर भी कोई नहीं बताने वाला। सर्वप्रथम तो जानते हैं रावण के बारे में कुछ विशेष जानकारी। देखिए, जो जानकारी होती है कभी भी व्यर्थ नहीं जाती। यह जानकारी अभी नहीं तो आगे आपको बाद में चल करके काम आ सकते हैं, इसलिए इस वीडियो में अपना पूरा समय जरूर दीजिएगा। वीडियो को शुरू से लेकर के आखिरी तक पूरा जरूर देखना और वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। जब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो हमारे मनोबल बढ़ते हैं और आप सभी दर्शकों के लिए इस प्रकार ज्ञान भरी अच्छे अच्छे जानकारी लेकर के आते हैं। देखिए, हमारे चैनल का नाम भी prachin gyan है। हम प्राचीन ज्ञान की वह हर जानकारी आप सभी तक पहुंचाने के प्रयास करते हैं जिस जानकारी में आप सभी दर्शकों के कल्याण छुपा होता है। रावण को लोग भले ही दुराचारी कहते हैं, लेकिन रावण बहुत बड़ा विद्वान एवं समाज सुधारक हैं। क्यों समाज सुधारक हैं? क्योंकि कुछ जानकारों के मुताबिक रावण ने ही गौ बलि प्रथा को बंद कराया था। प्राचीन समय में यज्ञ को पूर्ण करने के लिए कुछ जानकारों के मुताबिक गौ बलि दिया जाता था, जिसका विरोध करते हुए रावण ने गौ बलि प्रथा को बंद कराया था। कई धार्मिक किताबें के मुताबिक प्राचीन समय में गौ बलि दिया जाता था। दोस्तों, रावण ने अपने बाहुबल से इस बलि प्रथा को रोका। यह भी कहा जाता है कि रावण ने भगवान शंकर से कई तांत्रिक क्रिया भी सीखे। भगवान शंकर ने रावण को कई तांत्रिक मंत्र भी दिए, कई तांत्रिक क्रिया सिखाए तथा एक कथा के अनुसार रावण ने मृत्यु के देवता यमराज सहित नवग्रह को भी बंदी बना करके रखा था। अपने तंत्र एवं मंत्रों के प्रभाव से रावण बिल्कुल ही जितने भी नवग्रह थे, जितने भी देवी देवताओं थे, सबको बंदी बना करके रखा था, मुट्ठी में रखा था। रावण ने समाज कल्याण हेतु एक पवित्र किताब जिसका नाम है ravansanhita, इसकी रचना की, जिसमें स्वयं रावण ने अपने जीवन को सुखमय बनाने के लिए जो साधारण सी व्यक्ति उनको, जैसे हम अपने जीवन को किस प्रकार सुखमय बना सकें, वह सुखमय बनाने के लिए रावण ने धर्म कार्य के लिए, लोगों के कल्याण के लिए कई प्रकार के उपाय अपने किताब ravansanhita में लिखे हैं, जिस उपाय से गरीबी से गरीब व्यक्ति भी धनवान बन सकता है। रावण के अनुसार तंत्र मंत्र एवं जो उपाय होते हैं, इससे व्यक्ति असंभव कार्य को भी संभव कर सकते हैं एवं जीवन में चल रही तमाम परेशानी को दूर कर सकते हैं। रावण स्वयं कहते हैं, मैं मंत्रों के आधार पर एवं तंत्रों की क्रिया से समय चक्र को कुछ समय के लिए रोक करके रखा था और रावण ने चार चौखड़ी राज्य इस दुनिया में व्यतीत किए हैं, अर्थात रावण सोलह युग जी हैं, ऐसा कई धार्मिक किताबों में लिखे हैं। ravansanhita के अनुसार रावण ने दीपावली में किए जाने वाले कई उपाय बताए थे, पिछले वाले वीडियो में बता चुका हूं, जिस प्रयोग को आप में से अधिकतर लोगों ने किया, आप में से अधिकतर लोगों को लाभ भी मिले हैं। तो चलिए आज मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से ravansanhita में लिखित जबरदस्त पावरफुल चमत्कारिक एवं दिव्य प्रयोग बताऊंगा, जिस प्रयोग से अगर आपके धन खर्चा हो चुके हैं और आप उस धन को पुनः प्राप्त करना चाहते हैं। साथ ही साथ ऐसे लोग हैं जिनके घर में धन आने का प्रत्येक मार्ग बंद हो चुके हैं। साथ ही साथ बताना चाहूंगा आप में से ऐसे लोग हैं जो कि कठिन परिश्रम करने के बाद भी एक वक्त के सही तरीके से रोजी रोटी नसीब नहीं कर पा रही हैं। फिर ऐसे लोग हैं जो बीमारी से पीड़ित हैं, कर्जे के भार से पीड़ित हैं, या फिर ऐसे लोग हैं जिन्हें दैविक, दैहिक, शारीरिक, मानसिक एवं किसी भी प्रकार की पीड़ा हो, उस पीड़ा से परेशान है, तो वीडियो में बताएंगे उपाय से सारे समस्या से आपको छुटकारा मिलेंगे। आपके घर में तेजी से धन का बढ़ोतरी होगा, क्योंकि मैं जो जानकारी बताऊंगा ये जानकारी बिल्कुल ही आपकी किस्मत बदल के रख देंगे। और ravansanhita में लिखे जानकारी बता रहा हूं, ये जानकारी गुरु परंपरा से आपको प्राप्त होंगे, किताबों में नहीं लिखा है। मैं जो जानकारी बता रहा हूं हवा हवाई बात नहीं बता रहा हूं। अगर आप अपनी किस्मत को वास्तव में बदलना चाहते हैं, आप अपने बिल्कुल ही अपने जो सपने हैं उसे सकाम करना चाहते हैं, पूरा करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो में बताए गए उपाय को ध्यान से सुनिए और इस उपाय को जरूर कीजिए। ये उपाय आप जो किसी भी दिन कर सकते हैं और ये उपाय मैं आप लोगों को दिवाली के पहले भी एक बार बता चुका हूं। तो आपको उपाय क्या करना है, रावण बताते हैं, ravansanhita में भी लिखे हैं, बताते हैं कि आपको ये उपाय करने के लिए पवित्र सात नदी की जल लाना होता है। सात नदी की जल, जैसे कि आपके जो आसपास के नदी हैं, कोई सा भी नदी हो, ध्यान से सुनिए, कोई सा भी नदी बह रहा हो आपके अपने घरों के आसपास में, या फिर आप जिस प्लेस में रहते हैं, जिस एरिया में रहते हैं, वहां पे जो सात नदी बह रहे हैं, बिल्कुल ही सात नदी का आप जल लाइए। और जल किस तरीके से आपको लाना होता है, उपाय ध्यान से सुनिए, ये उपाय आपकी तकदीर बदलेंगे। तो मट-, मटके में मि-, मिट्टी के आपको घड़े हैं, मटके आपको लेना है, छोटा सा भी ले सकते हैं, बड़ा ले लीजिए, कम से कम दो लीटर के आसपास, दो से तीन लीटर के आसपास पानी आ जाए। तो आपको एक नदी से दो से तीन लीटर के आसपास पानी लाना है और इसे एक बड़े से घड़े में, जिसमें आपको नहाते बन जाए, बड़े से घड़े में आप इन सारे सात नदी के पानी को आपको इकट्ठा कर लेना है, इकट्ठा कर लेना है। इसके बाद इस सात नदी के पानी में आपको करना है क्या, सभी पानी को इकट्ठा करने के बाद मैं एक मंत्र बता रहा हूं, इस मंत्र का जाप करना है। और जाप करते हुए, ठीक है, मैं जो मंत्र बताऊंगा इस मंत्र को जाप करना है और पानी को आपको थोड़ा सा घुमा देना है। फिर मंत्र का प्रभाव देखना और इस उपाय का प्रभाव देखना, आपके जीवन को कैसे बढ़ाएंगे, आपके जीवन को कैसे बदलेंगे, आप खुद विश्वास नहीं करेंगे। तो आपको करना क्या, मैं जो मंत्र बता रहा हूं ध्यान से सुनिए।
ओम ह्रीम क्रीम श्रीम क्रीम क्राम, ये मंत्र आपको जल की धारा में, अर्थात आपने जो सात नदी के पानी मटके में इकट्ठे करके रखे उसमें आपको थोड़ा सा घुमा देना। ये मंत्र आपको कितने बार पढ़ना है? ये मंत्र आपको 108 बार बस पढ़ना है। इसके बाद ये लाए हुए सात नदी के पानी को आपने तो इकट्ठा करके रखे हैं बड़े से घड़े में, आपको इसे तीन दिन तक स्नान करना है। कौन कौन सा दिन सुन लीजिए, रविवार, बुधवार, फिर रविवार, रविवार, बुधवार, फिर रविवार। तो ये तीन दिन आपको स्नान करना है। ऐसा माना जाता है अगर कोई भी व्यक्ति, चाहे सात जन्म के दरिद्र व्यक्ति क्यों ना हो, सात जन्म के निर्धन व्यक्ति क्यों ना हो, अगर ये उपाय को कर लेते हैं तो ऐसे व्यक्ति के तकदीर खुल जाते हैं। आपने जितना ज्यादा खर्चा कर चुके हैं पूर्व समय में, जैसे कि बहुत से लोगों को सट्टा बाजारी में नुकसान हो जाते हैं, बहुत सो बहुत से लोगों को कर्जे का भार है जिसे चुकाने में असमर्थवान हो जाते हैं, फिर बहुत सारे ऐसे समस्या होती है जिसमें हमारे धन खर्चा हो चुके होते हैं। आप चाहते हैं कि वह धन आपको पुनः प्राप्त हो जाए, यानी कि ये उपाय करने के बाद आप जितने ज्यादा आपके धन खर्चा हो चुके हैं पूर्व समय में, किसी कारणवश धन खर्चा हो चुके हैं, वह धन आपको उससे डबल होकर के प्राप्त होता है। अर्थात कहने का मतलब है कि आपने पूर्व समय में जितने धन गंवा चुके हैं वह धन पुनः आपको प्राप्त हो जाएंगे। लेकिन आपके भाव अच्छे होना चाहिए, समाज कल्याण के लिए उपाय करें, अपने स्वयं के लिए करें, तभी आपको रिजल्ट देंगे। ठीक है, आपको पूरे विश्वास के साथ ही उपाय करना है। तो इस उपाय से धन का आगमन होता है, माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। ना चाहते हुए भी रावण ने स्वयं बताए हैं, देखिए देवी देवताओं को आप सात्विक रूप से पूजा करते हैं तो आपको कम लाभ होता है, लेकिन तांत्रिक क्रिया को करते हैं तो ना चाहते हुए भी देवी देवताओं को आपके काम पूरा करना पड़ता है। आप खुद इसका रिजल्ट देखेंगे तो आपके होश उड़ जाएंगे। धन दौलत बहुत ही छोटी सी चीज है। आपको इस उपाय को करने के बाद अनेक प्रकार के लौकिक एवं अलौकिक सुखों की भी प्राप्ति होगा। धन दौलत सुख संपत्ति हर चीज स्वतः ही प्राप्त होना शुरू हो जाएंगे। यह है पहला उपाय। अब अगर आप ये उपाय नहीं करना चाहते, ध्यान से सुनिए, तो एक काम जरूर करना। यहाँ पे तीन उपाय और बता रहा हूं। ये तीन उपाय रावण ने स्वयं बताए हैं कि अगर कोई भी व्यक्ति, ध्यान से सुनिए, अगर ये उपाय नहीं करना चाहते हैं तो ये काम जरूर करना। वत्सनाभ विष नाम के पौधा आते हैं, हमारे वीडियो में देख लीजिए, इस प्रकार से होता है वत्सनाभ विष के पौधे। तो वत्सनाभ विष नाम के पौधा आते हैं, इस पौधे की रस से, इस पौधे की रस से भगवान शंकर को सात दिनों तक अभिषेक करना है। सात दिनों तक, जैसे जल की धारा भगवान शंकर के ऊपर में आप डालते हैं, जल का अभिषेक करते हैं, उसी प्रकार वत्सनाभ विष के रस से आपको शिवलिंग का अभिषेक करना है केवल सात दिनों तक। तो सात दिनों तक अगर आप अभिषेक कर लेते हैं तो जैसे भी मैं फायदा सात नदी के जो जल की धारा में बताया हूँ, सेम फायदा आपको इसमें भी मिलेंगे। अगर आप ये भी नहीं करना चाहते हैं तो धतूरे की रस से अगर शिवलिंग का सात दिनों तक अभिषेक कर देते हैं तो जितना आपके पैसा खर्चा हो चुके हैं वह खर्च हुए पैसा आपको पुनः प्राप्त हो जाएंगे। जैसे काला बाजारी में किसी कारणवश आपके पैसा खर्चा हो चुके हैं या फिर आपके घर में धन आने का मार्ग रुक गए हैं, तो ये उपाय करने के बाद आपके घर में तेजी से धन आएंगे, ना चाहते हुए भी धन को आना पड़ेगा। अगर आप ये भी उपाय नहीं करना चाहते हैं कि धतूरे का रस आपको कहाँ मिलेंगे, तो ये काम जरूर करना। सात दिनों तक गन्ने की रस से शुक्ल पक्ष में सात दिनों तक गन्ने की रस से किसी भी सोमवार के दिन से ये उपाय आपको शुरू करना होता है। किसी भी शुक्ल पक्ष में केवल सात दिनों तक आपको शिवलिंग पर अभिषेक करना है। तो आपके घर में अगर धन आने का मार्ग रोक चुके हैं, रावण स्वयं बताते हैं इस उपाय से धन, वैभव, लौकिक, अलौकिक सभी प्रकार के दैविक दैविक सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति होता है। तो अगर आप सभी प्रकार के सुखों को प्राप्त करना चाहते हैं तो हमने चार उपाय बताए ravansanhita के आधार पर। ये उपाय में से जो उपाय आपको अच्छा बन पड़े वह उपाय जरूर कीजिए। देखिए, उपाय करने में कोई हर्जा नहीं है और मैं जो उपाय बताया हूँ ravansanhita में लिखे उपाय बताया हूँ, कुछ उपाय गुरु परंपरा से प्राप्त उपाय बताया हूँ। ये उपाय कभी विफल नहीं जाता। आप इसका पॉजिटिव रिजल्ट देखेंगे, अच्छा रिजल्ट देखेंगे तो खुद आपको आपके ऊपर स्वयं विश्वास नहीं करेंगे, इतना ज्यादा अच्छे रिजल्ट मिलते हैं और आज तक ये प्रभाव कभी विफल नहीं गए। लेकिन आपके विश्वास अच्छे होना चाहिए, टोने टोटके की दुनिया में या फिर उपाय की दुनिया में विश्वास होना जरूरी है। तो ये थे ravansanhita के द्वारा कुछ विशेष जानकारी जो कि ravansanhita बुक में लिखे, कुछ जानकारी गुरु परंपरा से प्राप्त आधार पे बताया हूं। तो यह जानकारी कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और जितना ज्यादा हो सके इस वीडियो को आगे शेयर जरूर करिएगा। हो सकता है आपकी एक शेयर किसी की जिंदगी को बर्बाद होने से बचा ले। आज की जानकारी पर समाप्त करता हूं दर्शकों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।